हेलो फ्रेंड्स, मैं DrRanuPatidar. तो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे pap smear test के बारे में। तो pap smear test महिलाओं में होने वाला एक बहुत ही आवश्यक टेस्ट होता है और इसे सरविक्स कैंसर को डायग्नोस करने के लिए किया जाता है। तो आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि यह टेस्ट क्या होता है, इसे कब करवाना चाहिए, इसे किन महिलाओं को करवाना चाहिए और इसे कितने समय में रिपीट करना चाहिए और इसकी रिपोर्ट आने के बाद आपको क्या करना है, तो ये सभी आज इस वीडियो में हम डिटेल जानेंगे। तो सबसे पहले समझते हैं कि pap smear test क्या होता है। तो pap smear test एक साइटोलॉजिकल टेस्ट होता है जिसे महिलाओं में सर्विक्स यानी कि बच्चादानी के मुंह के कैंसर का पता लगाने के लिए किया जाता है। तो इस टेस्ट के थ्रू हम अगर सर्विक्स में कैंसर डेवलप हो गया हो या फिर फ्यूचर में डेवलप होने वाला हो तब भी इस टेस्ट के थ्रू हमें पता चल जाता है। इसके अलावा कुछ अन्य डिसीज जैसे सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज या फिर कोई फंगल डिसीज हो तो वो भी इस टेस्ट के थ्रू हम पता लगा सकते हैं। इसलिए आपको ये टेस्ट जरूर करवाना चाहिए। तो अब देखते हैं कि ये टेस्ट हमें कौन सी एज में करवाना चाहिए। तो अगर आपकी एज 21 इयर्स के अबो है और आप सेक्सुअली एक्टिव हैं तो ये टेस्ट आपको साल में एक बार जरूर करवाना चाहिए और इसे हम लगातार 3 साल तक करवाते हैं। और अगर आपको लगातार 3 साल तक निगेटिव आता है तो फिर हम इसे 3 साल में एक बार करने की सलाह देते हैं। तो अब देखते हैं कि अगर महिलाओं में सरविक्स कैंसर डेवलप होता है तो इसके क्या सिम्टम हो सकते हैं। वाइट डिस्चार्ज का होना और वाइट डिस्चार्ज के साथ फाउल स्मेलिंग यानी कि बहुत ज़्यादा स्मेल का आना, सेक्स करने के बाद ब्लीडिंग का होना यानी कि संबंध बनाने के बाद ब्लीडिंग का होना और आपकी पीरियड खत्म होने के बाद फिर से ब्लीडिंग का चालू हो जाना, महीने में बीच-बीच में ब्लीडिंग का होना या फिर आपके महीने खत्म हो चुके हैं, आपको मेनोपॉज हो गया है, उसके बाद कुछ सालों बाद फिर से ब्लीडिंग का चालू हो जाना, तो ये सभी सिम्टम सरविक्स कैंसर के हो सकते हैं। तो जब भी आपको ऐसे सिम्टम लगे तो आपको अपने गायनेकोलॉजिस्ट को दिखाना है और आपके गायनेकोलॉजिस्ट इसके लिए आपका pap smear test करवाएंगे। तो ये pap smear test एक बहुत ही सिंपल प्रोसीजर है, ये ओपीडी प्रोसीजर है और इसमें 1 मिनट का समय लगता है। तो अब देखते हैं कि pap smear test कैसे किया जाता है। तो इसमें महिला के सर्विक्स के अंदर से साइटोब्रश के द्वारा कुछ सेल्स लिए जाते हैं, फिर इन सेल्स को हम एक लिक्विड में डालते हैं और इसे पैथोलॉजी में सेंट्रीफ्यूज करके स्लाइड बना के माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन किया जाता है। तो पेप स्मीयर का सैंपल आपके गायनेकोलॉजिस्ट भी ले सकते हैं या फिर आपको किसी भी पैथोलॉजी में कोई भी पैथोलॉजिस्ट आपका pap smear test कर सकते हैं।
तो अगर आपकी एज 45 इयर्स या इससे अबो है तो आपको ये टेस्ट साल में एक बार जरूर करवा लेना चाहिए, ताकि अगर सरविक्स कैंसर डेवलप हो गया हो तो भी डायग्नोसिस हो जाता है, या फिर फ्यूचर में सरविक्स कैंसर होने वाला हो तब भी इसमें सेल्स में कुछ चेंजेस दिखते हैं, जिसकी वजह से हम आपका डायग्नोसिस बना सकते हैं कि आपके सेल्स में चेंजेस हो रहे हैं तो आपको सरविक्स कैंसर होने की संभावना है। तो इसलिए आपको ये टेस्ट साल में एक बार जरूर करवा लेना चाहिए। तो किसी किसी महिलाओं को सरविक्स कैंसर होने के बाद भी ब्लीडिंग के कोई सिम्टम नहीं होते हैं। तो सरविक्स कैंसर होने पर 50% महिलाओं में ही इरेगुलर ब्लीडिंग के सिम्टम आते हैं और 50% महिलाओं में कोई सिम्टम नहीं आते हैं और अंदर ही अंदर सरविक्स कैंसर डेवलप होता रहता है। इसलिए हम pap smear test के थ्रू पहले से ही पता लगा सकते हैं कहीं सरविक्स कैंसर डेवलप तो नहीं हो गया है, और अगर आगे होने भी वाला हो तो पहले से ही सेल्स में कुछ चेंजेस होने लग जाते हैं जो कि हम पेप स्मीयर के थ्रू पता लगा सकते हैं। तो कुछ महिलाओं का सवाल होता है कि क्या pap smear test में दर्द होता है? तो नहीं, इसमें कोई दर्द नहीं होता है। इसमें स्पेचुला से आपका सैंपल लिया जाता है तो आपको थोड़ा बहुत अनकंफर्टेबल लग सकता है। इसके अलावा आपको कोई दर्द नहीं होता है। और जब आपको पेप स्मीयर की रिपोर्ट मिले तो आपको ये रिपोर्ट अपने गायनेकोलॉजिस्ट को जरूर दिखाना चाहिए, क्योंकि वो ही आपको इसके बारे में डिटेल समझा सकते हैं कि आपकी रिपोर्ट नॉर्मल है या फिर कैंसरस है। क्योंकि सरविक्स कैंसर डेवलप होने के कुछ समय पहले से ही सेल्स में कुछ चेंजेस होते हैं जो कि हम पेप स्मीयर के थ्रू पता लगा सकते हैं। तो इसमें आपको डरने की या घबराने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि सरविक्स कैंसर का अगर टाइमली पता चल जाता है तो इसका ट्रीटमेंट पूरी तरह से संभव है। और अगर आपको कंप्लीट हिस्टेक्टोमी हो गई है, जिसमें आपकी बच्चादानी के साथ साथ बच्चादानी का मुंह यानी कि सर्विक्स भी निकाल दिया गया है, तो फिर आपको ये टेस्ट करवाने की जरूरत नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको भी इरेगुलर ब्लीडिंग हो या फिर आपके महीने के बीच बीच में ब्लीडिंग होती हो तो आप अपने गायनोकोलॉजिस्ट को दिखाएं और ये pap smear test जरूर करवाएं। तो फ्रेंड्स, I hope मेरे इस वीडियो से आपको pap smear test के बारे में समझने में हेल्प मिली होगी। तो आप मेरे इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेम्बर को भी शेयर करें ताकि उन्हें भी इसके बारे में जानकारी मिल सके। और हाँ, अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे एक बार सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you friends, have a nice day, take care.